नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SAHITya JYOTI में। आज की इस वीडियो में हम लोग आचार्य विनोबा भावे जी द्वारा रचित श्रम की प्रतिष्ठा नामक निबंध के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ के सारांश एवं उससे संबंधित जो बहुविकल्पी प्रश्न थे उसे देखा था। तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देख लें, क्योंकि उससे फिर आप इस पाठ के प्रश्न उत्तर को आसानी से समझ पाएंगे, उसे समझने में आपको सुविधा होगी। तो आइए चलिए हम शुरू करते हैं इस पाठ से संबंधित बहुविकल्प वस्तुनिष्ठ प्रश्न को। देखिए, सर्वप्रथम जो है वो लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर आपके सामने आ चुका है। तो इसमें पहले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। विनोबा भावे का वास्तविक नाम क्या था? ठीक है, तो उत्तर देखिए, विनोबा भावे का वास्तविक नाम विनायक नरहरि भावे था। ठीक है, आपको याद होगा इससे पहले वाली वीडियो में मैंने बताया था कि विनोबा भावे को विनोबा नाम किसने दिया था? महात्मा गांधी जी। और उनका वास्तविक नाम क्या है? विनायक नरहरि भावे। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखिए, पृथ्वी का भार किसके मस्तक पर स्थित है? उत्तर, पृथ्वी का भार शेषनाग अर्थात श्रमिकों के मस्तक पर स्थित है। तीसरा प्रश्न, किसने मजदूरों को कर्मयोगी कहा है? ईश्वर ने मजदूरों को कर्मयोगी कहा है। ठीक है, आगे के प्रश्न को देखते हैं। एक सेकंड जी, चौथे नंबर प्रश्न को देखते हैं। कौन सा कौन सा शख्स धर्म पुरुष हो जाता है? उत्तर देखिए, जो पसीने से रोटी कमाता है, अर्थात जो अपने कठिन परिश्रम के दम पर अपनी जीविका चलाता है वह धर्म पुरुष हो जाता है। बच्चों, ये जो प्रश्न है वो लघुत्तरीय प्रश्न है, इसीलिए केवल एक दो पंक्तियों में हम इसका उत्तर दे रहे हैं। जब बोधमूलक प्रश्न आएगा तो वो तीन चार पांच पंक्तियों में उसके उत्तर होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे पांचवा प्रश्न देखिए कि अपने समाज में किसकी प्रतिष्ठा नहीं है? उत्तर, अपने समाज में श्रम। ठीक है, अपने समाज में श्रम की प्रतिष्ठा नहीं है। अब हम इस पाठ से संबंधित बोधमूलक प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न, धर्म पुरुष किसे कहा जाता है?
उत्तर, विनोबा भावे ने श्रम करके यानी कि मेहनत करके जीविका अर्जन करने वाले श्रमिकों, किसानों को धर्म पुरुष कहा। कठिन परिश्रम करने वाले लोग दिन भर कर्म में व्यस्त रहते हैं, यानी कि काम करते रहते हैं, और शाम के बाद इन्हें इतनी थकान हो जाती है कि ये आराम और निद्रा के अलावा इनके मन में कोई और गलत ख्याल आता ही नहीं है। इस प्रकार ये अपने कर्म को ही धर्म मानकर दिन भर श्रम में लगे रहते हैं और पाप को इनके जीवन में प्रवेश करने का अवसर ही नहीं मिलता है। कहते हैं कि खाली दिमाग शैतान का घर, लेकिन श्रम करने वाले के ना तो दिमाग में खाली जगह होती है और ना मन में। अतः पाप मुक्त होने के कारण वे धर्म पुरुष के समान होते हैं। हमेशा धार्मिक कार्य करते रहते हैं, मतलब अपना कर्म करते रहते हैं, क्योंकि वे दिन भर तो व्यस्त रहते हैं और जब रात होती है तो उन्हें आराम और निद्रा चाहिए। वे सो जाते हैं तो उनके पास इतना समय ही नहीं बचता कि वो कोई गलत कार्य कर सके। दूसरे प्रश्न को देखते हैं। कौन से लोग हैं जो खा सकते हैं, आशीर्वाद दे सकते हैं, कार्य नहीं कर सकते? उत्तर, जो लोग स्वयं को ज्ञानी कहते हैं, वे ज्ञान की बातों में ही दिन रात रमे रहते हैं। उन्हें दूसरों को नैतिक उपदेश देने से फुर्सत ही नहीं रहती, मतलब वो केवल लोगों को उपदेश देते रहते हैं। जो व्यक्ति स्वयं को ज्ञानी समझते हैं वो दिन रात क्या करते हैं? दूसरों को नैतिक उपदेश देते रहते हैं। वे दूसरों को आशीर्वाद देकर ही अपनी जिम्मेदारी की इतिश्री, मतलब वो समझते हैं, इतिश्री का मतलब समाप्ति, वे समझते हैं कि हमने दूसरों को आशीर्वाद दे दिया कि खुश रहो, अच्छे से रहो, तो हमारी जिम्मेवारी खत्म हो गई। तो वे क्या करते हैं, स्वयं को श्रम से कोसों दूर, ठीक है, यानी कि मेहनत से कोसों दूर रखते हैं। ये जो हमारा तीसरा प्रश्न है, ये हमने पहली वाली वीडियो में भी किया था, वही उत्तर है इसका कि श्रम की प्रतिष्ठा निबंध का सारांश लिखिए। तो इसमें यहाँ पर हम सारांश बता रहे हैं कि प्रस्तुत निबंध का निबंधकार में प्रस्तुत निबंध में निबंधकार ने श्रम करने वाले मजदूरों और किसानों को धरती का आधार माना है, ठीक है। इनके ही श्रम से जीवन और संसार के समस्त कार्य संपादित होते हैं। इनके बगैर जीवन की राह में एक कदम बढ़ना संभव नहीं है। अतः श्रम के इन देवताओं की महत्ता निर्विवाद है। लेकिन वर्तमान समय में लोग श्रम और श्रमिकों को निम्न स्तर का समझने लगे हैं। जो लोग मानसिक कार्य करते हैं अथवा व्यवसाय करते हैं वे तो शारीरिक श्रम को महत्व देते ही हैं, लेकिन लेखक के अनुसार सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि श्रम करने वाले मजदूरों व किसानों में भी श्रम के प्रति उदासीनता आ गई है। वे श्रम को अपना धर्म कर्म ना समझकर इसे एक लाचारी मानते हैं और मौका मिलते ही श्रम से अपना पिंड छुड़ाते हैं। वे अपने बच्चों को शिक्षा दीक्षा देना चाहते हैं, लेकिन उसका उद्देश्य ज्ञान अर्जन नहीं होता है, बल्कि अपने बच्चों को श्रम से मुक्त कराना है, जैसे श्रम कोई अछूत कार्य हो। विनोबा भावे ने ऐसी कई ऐतिहासिक, पौराणिक और तत्कालीन उदाहरणों के माध्यम से श्रम के महत्व को रूपायित किया है। उसमें वे राम के बारे में बता रहे कि राम के वनवास के समय सीता के साथ जाने की बात कही जाने पर कौशल्या माता जो है वो सीता से कहती है, सीता, उन्होंने कहा कि सीता से उन्होंने कोई भी किसी भी प्रकार का श्रम का कार्य नहीं करवाया है, फिर वो वन में कैसे रहेगी। तो कौशल्या के श्रम के प्रति अनादर के भाव की लेखक ने क्या की है, आलोचना की है। तो वहीं कृष्ण के द्वारा धर्मराज के आयोजन यानी कि राजसूय यज्ञ में झूठे पत्तल उठाने एवं पोछा लगाने के स्वयं के कार्य को स्वयं इस कार्य को स्वीकार करने के कारण क्या है, उनकी प्रशंसा की गई है। महात्मा गांधी मानसिक परिश्रम के साथ ही कुछ वक्त के लिए सूत काटने का शारीरिक श्रम भी करते थे। तो यहाँ पर लेखक जो है वो कौशल्या, इसके बाद राम और अब तीसरे जो है वो कृष्ण के उदाहरण को दे रहे हैं कि कृष्ण ने स्वयं जो है वो राजसूय यज्ञ में जूठे पत्तल उठाना और पोछा करने जैसा शारीरिक कार्य किया है, उसके महत्व को बतलाया है। फिर लेखक बताते हैं कि मानव को दिमाग और शरीर दोनों मिले हैं, इसलिए उसे दोनों का उपयोग करना चाहिए। अर्थात मनुष्य मानसिक शारीरिक दोनों कामों में बराबर का योगदान देकर ही श्रम को उसका सम्मान दे सकता है। यानी कि आप मानसिक कार्य भी करें, साथ ही साथ शारीरिक कार्य भी करें, तो आप श्रम के महत्व को स्थापित कर सकते हैं। इसके साथ ही उनकी मान्यता है कि हर तरह के श्रम का बराबर मूल्य होना चाहिए, किसी भी कार्य को छोटा या बड़ा नहीं समझना चाहिए, बल्कि उसको बराबर मूल्य देना चाहिए। इसी से श्रम की प्रतिष्ठा कायम रखी जा सकती है। ये आपका चौथा, तीसरा प्रश्न हो गया। आइए हम चौथे प्रश्न को देखते हैं कि श्रम की प्रतिष्ठा निबंध से क्या प्रेरणा मिलती है। उत्तर देखिए, श्रम की प्रतिष्ठा नामक निबंध के द्वारा श्रम के महत्व को निरूपित किया गया है। श्रम ही कर्म और श्रम ही धर्म है। श्रम करने वाले कर्मयोगी हैं। श्रम करने वाले के मन में पाप की भावना को आने की अवकाश ही नहीं मिलता, यानी समय ही नहीं मिलता, इसीलिए वो क्या हो जाता है, पाप मुक्त धर्म पुरुष बन जाता है। यह निबंध हमें सभी कार्यों को बराबर मानने की प्रेरणा देती है। शारीरिक श्रम और अन्य कार्यों के बीच खाई जो है, ठीक है, उसे पाटने की कोशिश की गई है। इसके साथ ही सभी प्रकार के कर्म का बराबर मूल्य दिए जाने की प्रेरणा भी निबंधकार देते हैं। और अंत में इस बात को वे विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से स्पष्ट करते हैं, हमें प्रेरित करते हैं।
पांचवें नंबर प्रश्न को देखिए। यह एक पंक्ति है कि लेकिन सिर्फ कर्म करने से कोई कर्मयोगी नहीं होता। इसके रचनाकार का नाम बताते हुए पंक्तियों का आशय स्पष्ट करें, यानी भाव स्पष्ट करें जिसे हम कहते हैं। तो देखिए, प्रस्तुत गद्यांश आचार्य विनोबा भावे द्वारा रचित श्रम की प्रतिष्ठा से अवतरित है। इसके रचनाकार के अनुसार केवल कर्म करने के मात्र से, कर्म करने मात्र से कोई कर्मयोगी नहीं हो सकता। अगर किसी के भी भीतर बुरी आदतें हैं, वह पाप कर्म में लिप्त रहता है अथवा अपने कर्म को सही तरीके से नहीं करता, वह कर्मयोगी नहीं हो सकता है। केवल कर्म करने से ही कोई कर्मयोगी नहीं होता, बुरी आदतें भी नहीं होनी चाहिए। इसके साथ ही बहुत से लोग कर्म को अपना कर्तव्य और धर्म मानकर नहीं करते, बल्कि उसके लिए वो श्रम क्या होता है, केवल मजबूरी होती है। तो यदि उनके पाप श्रम से जी चुराने या भागने का एक छोटा सा भी विकल्प है उनके पास, अगर वो अपने कार्य को ठीक से नहीं करते हैं, श्रम से जी चुराते हैं और उससे भागने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते, तो ऐसे व्यक्ति को कर्मयोगी नहीं कहा जा सकता है। जो व्यक्ति पूरे मन से श्रद्धा और विश्वास के साथ श्रम में लिप्त रहते हैं, आत्मा में किसी तरह का पाप कर्म नहीं पालते, ऐसे लोग ही सच्चे अर्थ में कर्मयोगी हैं। ठीक है, तो ये जो हमारी पंक्ति है उसका हम लोगों ने आशय स्पष्ट किया है, यानी कि भाव स्पष्ट किया है, जिसे हम व्याख्या करना भी कहते हैं। आइए अब इस पाठ से संबंधित जो हमारे भाषा बोध के प्रश्न हैं हम उसे देखते हैं। देखिए, तो पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कर लिंग निर्णय करें, यानी कि यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं उसका हमें वाक्य में प्रयोग करते हुए लिंग निर्णय करना है। तो पहला शब्द है हमारा पृथ्वी। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसका वाक्य में प्रयोग करना होगा। ठीक है, आप वाक्य प्रयोग स्वयं से भी कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए हम क्या लिख सकते हैं, हमारी पृथ्वी सुंदर है। और इसके बाद क्या कहा गया है कि इसका लिंग निर्णय करें। तो पृथ्वी क्या है, स्त्रीलिंग है। ध्यान रखिएगा, पृथ्वी स्त्रीलिंग है। ठीक है, दूसरा क्या है, कर्मयोगी। तो देखिए कर्मयोगी का हम बना सकते हैं कि कर्मयोगी महान होता है। आप कोई भी वाक्य बना सकते हैं, ठीक है, आवश्यक नहीं कि यही वाक्य बनाए। ठीक है, कर्मयोगी महान होता है। और इसके बाद का हमें लिंग बताना है, तो कर्मयोगी क्या है, पुल्लिंग है। ठीक है, पुल्लिंग, ठीक है। तीसरा तालीम। तालीम का अर्थ क्या होता है? शिक्षा, ठीक है। तो तालीम आवश्यक है, तालीम हमारी आवश्यकता आवश्यकता है। तो तालीम भी क्या है? तालीम जो शब्द है वह है स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग। चौथा है प्रतिष्ठा। तुमने हमारी प्रतिष्ठा धूल में मिला दी या फिर धूमिल कर दी, ठीक है। धूमिल यानी धूल में मिला देना, ठीक है। धूमिल, एक सेकेंड, ओके। तुमने हमारी प्रतिष्ठा यहाँ मैं लिख देती हूँ तो इससे आपको समझ में आएगा। धूमिल कर दी, धूमिल कर दी। तो प्रतिष्ठा कौन सा शब्द है? प्रतिष्ठा भी हमारा स्त्रीलिंग, ठीक है। पांचवा शब्द कौन सा है? पांचवा शब्द है मजदूर, ठीक है। मजदूर को देखते हैं हम लोग। मजदूर, मजदूर का क्या हो सकता है? मजदूर दिन रात मेहनत करते हैं, मजदूर दिन रात मेहनत करते हैं। तो मजदूर क्या है? पुल्लिंग है, पुल्लिंग। छठा शब्द इज्जत। इज्जत का होगा हमें अपने बड़ों की इज्जत करनी चाहिए, हमें अपने बड़ों की इज्जत करनी चाहिए। इसका क्या बन सकता है? इज्जत का होगा आपका स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और यहाँ पर स्त्रीलिंग। आखिरी जो हमारा शब्द है वो है व्यवस्था।
ठीक है, जगह की कमी हो गई, कोई बात नहीं है। व्यवस्था, तो व्यवस्था का हम क्या कर सकते हैं? हमारी व्यवस्था चरमरा गई, और इसका क्या होगा? स्त्रीलिंग। ध्यान रखिएगा, इसका जो होगा वो होगा स्त्रीलिंग। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आप समझ लीजिएगा। आइए इसके बाद हम लोग दूसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं। दूसरे नंबर प्रश्न में कहा गया है कि निम्नलिखित वाक्यांशों में आए कारक विभक्तियों का नाम लिखिए, यानी कि जो कारक विभक्तियां हैं उसे हमें बताना है। तो सबसे पहले देखिए, रामायण में भी कहानी है, तो इसमें कौन सी कारक विभक्ति है? में, और वह कौन सी कारक है? अधिकरण कारक, अधिकरण कारक, कारक। दूसरा है सीता का जाना कैसे होगा? का जो है वो हमारा कारक है, और कौन सा कारक है? संबंध कारक, संबंध। ग नंबर, धर्मराज ने राजसु यज्ञ, ठीक है, धर्मराज ने कौन सा करवाया है? राजसु यज्ञ किया था, तो इसमें क्या होगा? ने। कौन सा कारक? कर्ता कारक। चौथा हमारा घ नंबर, बूढ़ों को काम से, ठीक है, बूढ़ों को काम से मुक्त रहना चाहिए, तो इसमें कौन सा है? पहला है को और उसके बाद है से, तो इसमें कौन सा होगा? पहला होगा को, जो होगा वो होगा आपका कर्म कारक, कर्म, और से जो होगा वो होगा आपका अपादान कारक, अपादान। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद हमारा तीसरा नंबर जो है वो देखते हैं कि निम्नलिखित शब्दों के विपरीतार्थक यानी कि विलोम शब्द बताने हैं। तो पृथ्वी का क्या होगा? पृथ्वी का आकाश, पाप का, पाप का आपका होगा पुण्य। तरीके से नालायक, नालायक का लायक। ये आप खुद भी कर सकते हो, बहुत ही सरल है, है ना। नीच का उच्च, ये मैं यहाँ ये वाला बता दे रही हूँ, नीच का उच्च, जीवन का मरण, जीवन का मरण, मरण या मृत्यु, आप ये भी लिख सकते हो, ठीक है। उपकारी, उपकारी का अपकारी, उपकारी का अपकारी। और उसके बाद आखिरी हमारा कौन सा बचा? उचित, उचित शब्द। तो उचित का अनुचित, हम विलोम शब्द कर रहे हैं, ध्यान रहे आपको, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं? विलोम शब्द, अनुचित। ये विलोम शब्द आप स्वयं से भी कर सकते हैं, मैंने आपको वैसे बता दिए हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा आखिरी जो शब्द है, आखिरी जो है वो है निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द बताइए। यहाँ पर हमें इनके पर्यायवाची शब्द बताने हैं। पृथ्वी का भूधरा धरती, बहुत ही सरल है जो आप हमेशा याद करते हो, ठीक है, भू धरा धरती, है ना। के बाद भगवान, भगवान का क्या हो सकता है? भगवान का ईश्वर, देव, प्रभु, ठीक है। के बाद आपका है रात, रात का निशा, रात्रि, रैन। रजनी भी कुछ लोग लिख, रजनी भी होता है, वो भी आप लिख सकते हैं। के बाद शरीर, शरीर का देह, तन, काया। आखिर का शब्द हमारा इज्जत, इज्जत का होगा आपका सम्मान, मान, प्रतिष्ठा। ठीक, तो यहाँ पर हम लोगों ने इसके पर्यायवाची शब्दों भी को भी कर लिया है। तो इस पाठ में आए हम लोगों ने जितने भी प्रश्न हैं उसे देख लिया है। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने बहुविकल्पी प्रश्न देखा था और इस वीडियो में हम लोगों ने इसके लघुत्तरीय, बोधमूलक और भाषा बोध को देखा है। आशा है यह वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी होगी और आप इसे लाइक करना नहीं भूलेंगे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। इसी के साथ धन्यवाद।